जय श्री महाकाल, जय श्री महाकाल। दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है और आपका बहुत आभार है। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाए ताकि आपको हमेशा सही और सकारात्मक जानकारी मिलती रहे। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि ऐसा क्यों होता है। ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि जिन लोगों के साथ हमने बहुत अच्छा बर्ताव किया, बहुत अच्छे से रखा, उन्होंने हमें धोखा दिया। दूसरा है कि जिनकी हमने खराब हालातों में मदद की, वो लोगों ने धोखा दिया। और हमारी अच्छाई का क्यों गलत और गलत फायदा उठाया जाता है, ये ऐसा क्यों होता है और लोग हमसे क्यों जलते हैं, ये पूरा एक सिनेरियो जो है इस वीडियो में हम बात करेंगे। और ये चीज़ें आपको जानना इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि अगर आप ये जान जाएंगे तो आपकी बहुत सारी परेशानी का हल हो जाएगा। तो वीडियो को पूरा और अंत तक देखें ताकि आपको सही जानकारी मिले। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर बात कर सकते हैं। उसका शुल्क लागू है दोस्तों, मिनी शुल्क है, आप पे करके बात कर सकते हैं। पहली बात, आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आप में सकारात्मकता है, आप लोगों की मदद करना चाहते हैं और हमेशा आपने दूरदर्शी रखी है। और बस इसी अच्छाई का, क्योंकि जो व्यक्ति अच्छा होता है ना उसे पूरी दुनिया अच्छी दिखाई देती है। ये बहुत बेसिक सा कॉन्सेप्ट है और ये आपके साथ हमेशा इस चीज़ को आपने फेस किया होगा क्योंकि आप बहुत अच्छे इंसान हैं, आपको सभी चीज़ें बहुत पॉजिटिव, बहुत सकारात्मक दिखाई देती है। कि जब भी कोई हमारे साथ इस तरह की घटना करता है तो हमें बहुत बुरा और अच्छा नहीं लगता है, क्योंकि हर अच्छा इंसान जो है, जिसके अंदर एक अच्छा इंसान है, उसे इन चीज़ों को लेकर वो डिस्टर्ब हो जाता है। लेकिन मैं आपसे एक बात कह देना चाहता हूँ कि आपको डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। आप नेकी करे दरिया में डालें, इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ, नेकी करे दरिया में डालें, क्योंकि आपका जो फील है, आपकी जो ईमानदारी है, वो बहुत नीट एंड क्लियर है, वो बहुत प्योर है, वो ईश्वर की भक्ति है, आस्था है, या यूँ कहूँ कि वो अपने आप में एक यूनिक चीज़ है। और वो चीज़ ही आपको इस जीवन में सफलता की ओर ले जाती, वही चीज़ आपको मोटिवेट करती। वो अच्छाई जो है उसे हमेशा अपने आप बना, अपने अंदर बनाए रखना, क्योंकि वो आपका पावर है। अब दूसरी बात रही कि जो व्यक्ति आपके साथ कुछ भी करे, अहित करे, आपको ऐसा लगता है कुछ समय आप बिल्कुल दुखी होंगे, आहतित भी होंगे, लेकिन कभी भी उनका हित नहीं होगा। दोस्तों, मैं जानता हूं कि आप ये भी नहीं चाहते कि कभी भी किसी का अहित नहीं हो, लेकिन प्राकृतिक न्याय है। अगर आप प्रकृति को छोड़ोगे तो प्रकृति अपना न्याय करती है। कई उदाहरण आपने प्रकृति के देखा है। वैसे ही ये जो फील है, जो हमारी ईमानदारी है, लोगों की मदद करना, ये सब प्राकृतिक चीजें चीजें। इसके लिए आपका मानव होना बहुत जरूरी है, आपके पास संवेदनाएं होना बहुत ज्यादा जरूरी है। और संवेदनाएं ये प्रकृति इसका संरक्षण करती है। जितनी भी मानवीय संवेदनाएं, भाव है, उनका संरक्षण प्रकृति करती है। और प्रकृति अपने हिसाब से उसका न्याय भी करती है। अगर उन संवेदनाओं को, उन भावनाओं को और उस ईमानदारी को कोई भी व्यक्ति डिस्टर्ब या छेड़छाड़ करता है या उसका कोई दुरुपयोग करता है, उसके साथ प्रकृति न्याय जरूर करती है और सजा भी देती है और कठोर दंड देती है वो। तो इसलिए हमेशा आप पॉजिटिव माइंड सेटअप रखें और कभी भी कोई व्यक्ति आपके साथ कुछ भी कर, इस तरह का नेगेटिव वेव्स करता है तो घबराए बिल्कुल नहीं, डरे बिल्कुल नहीं और भावनात्मक रूप से ना टूटे, क्योंकि भावनात्मक रूप से आप टूटेंगे तो बहुत सी चीज़ें तकलीफ, इसलिए मजबूत रहें, आपके साथ ईश्वर है और आपका हमेशा अच्छा होगा। ओम नमः।